हेलो फ्रेंड, तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि snapmint एप्लीकेशन से loan kaise le सकते हैं बिना इनकम प्रूफ के। तो दोस्तों आज यहां पे कोई भी इनकम प्रूफ नहीं देने वाला हूं और loan लेके बताने वाला हूं। loan लिया हूं मैं और उसके बाद ही वीडियो बनाया हूं। जो एप्लीकेशन loan नहीं देता है मैं उस एप्लीकेशन के बारे में चर्चा भी नहीं करता हूँ अपने वीडियो में। तो यहाँ पे जितना भी loan मिलता है वो सब आपके सामने बताऊँगा कितना loan मुझे मिला है, क्योंकि ये वीडियो लाइव ही आपके सामने आने वाला है। और दोस्तों इस एप्लीकेशन का मुझे एक अच्छा खास बात ये लगा कि इस पे ब्याज बहुत ही कम लेता है, दो से चार परसेंट ब्याज पे ये आपको loan दे देता है। तो इससे बेस्ट क्या होगा। तो सभी चीज़ आपको इस वीडियो में डिटेल में बताने वाला हूँ, स्टेप बाय स्टेप। कोई भी जानकारी आपको आधी अधूरी नहीं मिलेगी। जो लोग वीडियो छोड़ के जाएंगे उसको ज़रूर पछतावा होगा, क्योंकि ऐसा वीडियो कहीं पे भी नहीं मिलता है जल्दी से। आप लोग बहुत यूट्यूब पे वीडियो देखते हैं लेकिन आपको कोई भी ज़रूरत पे काम नहीं आता है वीडियो। तो चलिए दोस्तों आज का टॉपिक शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। तो सबसे पहले मैं अपने होम स्क्रीन पे आ चुका हूं, जो कि यहां पे देख सकते हैं मोबाइल स्क्रीन पे, और यहां से आपको snapmint एप्लीकेशन को खोल लेना है। अगर आप लोग डाउनलोड नहीं किए तो प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिएगा, अकाउंट बना लीजिएगा। अकाउंट बनाना बिल्कुल ही आसान है, सिर्फ आधार कार्ड से आपको यहाँ अकाउंट बन जाएगा अगर आधार कार्ड में मोबाइल नंबर जुड़ा रहेगा तो। तो सिंपल सा तरीका है, यहाँ पे कोई भी पैन कार्ड की ज़रूरत नहीं है loan लेने के लिए। तो देखिए मैं इंटरफेस खोल लिया हूँ यहाँ पे, और यहाँ पे आपको ऊपर में थ्री डॉट मिल रहा है इस साइड में, इस पर क्लिक कर देना है। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे आपके यहाँ पे personal loan का एक ऑप्शन आएगा न्यू करके। तो यहाँ पे आपको personal loan का ऑप्शन है, इस पे सिंपल से क्लिक करना होगा। तो देख सकते हैं यहाँ पे सभी चीज़ आपके सामने लाइव बता रहा हूँ। तो यहाँ personal loan पे मैं क्लिक कर देता हूँ और उसके बाद जो भी स्टेप है वो आपको ध्यान से देखना होगा। तो देख सकते हैं यहाँ पे दस हज़ार का loan अगर मैं यहाँ पे लेना चाहता हूँ तो मिल जाएगा, क्योंकि यहाँ पे दस हज़ार रुपया मुझे दिया गया है। तो दस हज़ार मेरा फर्स्ट टाइम है तो दस हज़ार दिया गया है। आप लोग अगर सेकेंड टाइम लेते हैं तो आपको ज़्यादा भी अमाउंट दिया जाता है। तो इस एप्लीकेशन का पूरा रिव्यू मैं अपने चैनल पे ला चुका हूँ, आप लोग वो वीडियो देख सकते हैं। तो यहाँ से मैं दस हज़ार नहीं लेके यहाँ पे पाँच से छः हज़ार रुपया लेने वाला हूँ। दस हज़ार मुझे मिल रहा है। देखिए यहाँ पे लिखा भी गया है कि पाँच से दस हज़ार रुपया के बीच में आप loan ले सकते हैं। तो मैं छः हज़ार रुपया यहाँ पे लेने वाला हूँ, मुझे उतना ज़रूरी नहीं है। तो पाँच से दस हज़ार के बीच में तो छः हज़ार ले लेता हूँ। सिर्फ आप लोग के लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। उसके बाद आप लोग देख सकते हैं loan का रीज़न बताना है किस लिए आप ये loan ले रहे हैं। तो जैसे अगर स्टडी के लिए ले रहे हैं तो यहाँ पे स्टडी डाल देंगे, अगर कोई हेल्थ के लिए ले रहा है तो हेल्थ डाल देंगे कि मुझे मेडिसिन की ज़रूरत है, हेल्थ। और उसके बाद पर्सनल यूज के लिए भी आप ले सकते हैं। तो देखिए मैं पर्सनल यूज ही यहाँ पे लिख दिया हूँ। और यहाँ पे जैसे ही छः हज़ार रुपया मैं डाल के यहाँ पे वेरीफाई पे क्लिक करूँगा, वेरीफाई नाउ पे आपको क्लिक करना होगा। तो सिंपल से यहाँ वेरीफाई नाउ पे क्लिक कर देना है। तो इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो प्रोसेसिंग फ़ीस है और जो loan अगर दिया जाता है कि नहीं, ये सब आपको बता दिया जाएगा। तो देखिए फॉर लोन अमाउंट छः हज़ार वहाँ पे दिया गया है और प्रोसेसिंग फ़ीस तीन सौ साठ रुपया लगेगा, यानी कि अकाउंट में छप्पन सौ चालीस रुपया आपको आएगा। उसके बाद इसका ईएमआई आपको सामने बता देगा, तीन महीने का ईएमआई बनेगा, छः महीना का, पाँच महीना का ईएमआई बनेगा। दो ईएमआई पे आप इस लोन को ले सकते हैं। पाँच महीना का लेते हैं तो तीन तेरह सौ एक रुपया आपको देना होगा। तो मैं भी इसी पे क्लिक कर देता हूँ पाँच महीना का, तो तेरह पच्चीस पैंसठ सौ रुपया हो जाता है मेरा इसका टोटल अमाउंट और तीन सौ साठ रुपया मेरा कट जाएगा। क्या मेरा कट जाएगा? प्रोसेसिंग फ़ीस। तो दोस्तों आपके सामने उसके बाद देख सकते हैं बैंक अकाउंट ऐड करने के लिए आएगा बैंक अकाउंट वेरीफाई। तो यहाँ पे आपको अपना बैंक अकाउंट और अकाउंट नंबर और बैंक का नाम और बैंक होल्डर का नाम और यहाँ पे आईएफएससी कोड डाल देना है। उसके बाद EMI setup with debit card और यहाँ पे EMI setup with net banking. तो आपके सामने दो ऑप्शन आएगा, EMI setup with debit card. तो यहाँ पे क्लिक कर देना है अगर आपके पास एटीएम है आपके बैंक का तो। तो देख सकते हैं यहाँ पे क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह से ये वर्ल्ड कुछ लिख रहा है और यहाँ पे वेट का ऑप्शन आ रहा है। तो आप लोग ध्यान से इसी तरह से करिएगा, आप लोग कहीं भी दिक्कत में नहीं पड़िएगा अगर मेरे हिसाब से आप लोग चलते हैं तो। तो देख सकते हैं यहाँ पे कुछ लोडिंग हो रहा है, जैसे ही ये ओपन होगा मैं आपको बहुत बताऊंगा दोस्तों। अभी तक दोस्तों अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा। तो देख सकते हैं ये खुल चुका है N P C I debit card follow. तो यहाँ पे आपको ओके कर देना है क्योंकि यहाँ से आपको ईएमआई मैंडेट होगा आपके अकाउंट से, जिससे कि आप पैसा जमा कर सकते हैं, आपका जो ईएमआई बनता है, किस्त बनता है उसका पैसा। तो यहाँ पे आपको सारा डिटेल आ जाएगा आपके एटीएम का और कितना का लोन लेते हैं ये सब बता दिया जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको कार्ड नंबर सबसे नीचे आएंगे, स्क्रॉल करके नीचे, तो यहाँ पे आपको कार्ड नंबर का ऑप्शन एक दिख रहा होगा। तो यहाँ पे आपको कार्ड नंबर डालना होगा, जो भी कार्ड नंबर आप यहाँ पे आपका एटीएम कार्ड है उसका नंबर डालना होगा। उसके बाद यहाँ पे एक्सपायरी वैलिडिटी डालना है और नीचे में सीवीवी नंबर। तो ये सब आम बात है, आप लोग कर लीजिएगा। उसके बाद कंटिन्यू का ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ से आपको क्या होगा कि आपका ईएमआई मैंडेट हो जाएगा आपके बैंक अकाउंट से और आपको जमा नहीं करना होगा, अपने आप ऐप के अकाउंट से तेरह सौ एक रुपया महीना जो पाँच महीना है वो कटते रहेगा। आपको यहाँ पे कोई भी घबराने की बात नहीं है क्योंकि ये आरबीआई यहाँ पे एनपीसीआई जैसे ही लिंक हो जाता है तो आपको कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद कंटिन्यू करेंगे और इस तरह से एक फॉर्म आ जाएगा एनपीसीआई द्वारा कि हाँ मैंने लिंक कर किया हूँ इस एप्लीकेशन को, तभी जाके ये होगा। तो देख सकते हैं यहाँ से फिर से प्लीज़ वेट का ऑप्शन आ रहा है। ई मैंडेट आपको आसानी से हो जाएगा, आपको दिक्कत की बात नहीं है। सिर्फ वीडियो में जो स्टेप बताया गया है उस स्टेप को आप लोग देखते रहिएगा ध्यान से। उसके बाद verify credit eligibility confirm order, यहाँ से आपको देख दिख जाएगा कि आपको कितना रुपया टोटल लग रहा है आपको इस किस्त इस लोन पे। तो अड़सठ सौ पैंसठ रुपया मुझे टोटल यहाँ पे लगेगा, यानी कि आठ सौ ज़्यादा आठ नौ सौ रुपया ज़्यादा आपको लग रहा है छः हज़ार रुपया पे, यानी कि पाँच महीना का किस्त है। तो समझ सकते हैं आपको पाँच महीना में ऑर्डर कंफर्म कर दीजिएगा। उसके बाद ये देख सकते हैं कुछ इस तरह से ऑप्शन आएगा और यहाँ पे लिखा गया है चौबीस घंटा में आपका ये पैसा आपके बैंक अकाउंट में भेज दिया जाएगा। तो दोस्तों जिस तरीका से मैं यहाँ पे बताया गया हूँ सभी तरीका आपको फॉलो करना है और जैसे जैसे इस वीडियो में बताया गया है उसी तरीका से फॉलो करना है, तभी जाके आपका लोन पास होगा। आप लोग गलती करेंगे कोई भी स्टेप तो आपका लोन पास नहीं होगा। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लग रहा है प्लीज़ comment कीजिए। तो देखिए मैं गो टू ऑर्डर पे क्लिक कर दिया हूँ और यहाँ पे आपको बता दिया गया है कि आपका पैसा कितना देर में आ जाएगा, चौबीस घंटा में सात बजे तक आ जाएगा। तो चलिए मैं अभी वेट कर लेता हूँ और देखता हूँ कितना देर में आ जाता है तो रुपया। दोस्तों इसमें तीन से चार घंटा लग गया है मेरे को और ये पैसा आ भी चुका है मेरे अकाउंट में। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं छप्पन सौ चालीस रुपया मेरे अकाउंट में क्रेडिट हो गया आईसीआईसीआई बैंक में। और ये देख सकते हैं snapmint के द्वारा आया है और टोटल अवेलेबल बैलेंस इकसठ सौ बयालीस रुपया हो गया है मेरे अकाउंट में। और यहाँ पे देख भी सकते हैं मनी ट्रांसफ़र कंप्लीट हो चुका है इस एप्लीकेशन में। तो यहाँ से आपको लोन लेना बहुत ही ईजी है, आसान है। आप लोग एक बार ये वीडियो आसानी से देख लीजिएगा पूरे ध्यान से। अगर कोई भी दिक्कत होता है, कोई भी परेशानी होता है दोस्तों, तो आप लोग प्लीज़ comment कीजिएगा, मैं ज़रूर आपको हेल्प करूँगा। अगर एक बार नहीं होता है तो दो बार आप इस वीडियो को देख के आप आसानी से लोन ले सकते हैं, क्योंकि ज़रूरत पे जो एप्लीकेशन काम आता है वही हम हम लोगों के लिए बेस्ट है। क्योंकि अगर आप ज़रूरत पे कोई भी बड़ा बड़ा एप्लीकेशन है जैसे क्रेडिट भी हो गया, इस तरह के एप्लीकेशन से आप लोग लोन लेना चाहते हैं तो ज़रूरत पे नहीं दिया जाता है। तो दोस्तों आप लोग से यही कह, कहना चाहूँगा कि अगर आपको इसका पार्ट टू चाहिए, जैसे कि ई एम आई इस पर कैसे भरना है, तो ये सब आपको अगले वीडियो में आने।